दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 22 क्रॉस 23 हाउस प्लान की। जैसा कि आपने हमारा थंबनेल देखा होगा, इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे इसके सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है 22 बाई 23 में हाउस प्लान, जहां पर आपको दो बेडरूम, लेटरिन, बाथरूम, किचन और स्टेयर्स की व्यवस्था मिलती है। हालांकि स्पेस कम है, लेकिन फिर भी मैंने दो बेडरूम क्रिएट किए हैं और जिनका साइज वगैरह टू डी मैप भी मैं आज डिस्कस करूंगा। थ्री डी मैप और टू डी दोनों आज मैं इसका टू डी और थ्री डी दोनों मैप इस डिस्कस करने वाला हूं। और साथ ही साथ आप जैसे मैं फिर से अनाउंस करना चाहूँगा, अगर आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं, किसी भी टाइप का स्कूल, रेस्टोरेंट, हाउस, किसी भी टाइप का बनवाना चाहते हैं, तो आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ कर सकते हैं, जिसका नंबर मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। व्हाट्सएप नंबर, आप मुझे कांटेक्ट करें और वही लोग कांटेक्ट करें जो पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं। तो चलो आज का जो टॉपिक है उसे हम डिस्कस कर लेते हैं स्टेप बाय स्टेप।
तो जिस प्लान की हम बात कर रहे थे वो यह प्लान है जिसकी आज हमने बात की थी बाईस बाई तेईस की। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन कर रहा हूँ। बहुत ही बेहतरीन लुक है। आप देखिए मैं, मैं जूम कर देता हूँ। तो जैसे जूम करता हूँ तो यहाँ पर देखिएगा आपकी ये रेलिंग लगी हुई है, ये देखिएगा आपकी रेलिंग लगी हुई है। और ये इसका जो फ्रंट का टेक्सचर मैंने थोड़ा सा बदल दिया है जिसमें आपका बेहतरीन सा लगे। और फ्रंट में आपका ये विंडो और ऊपर भी विंडो, मतलब कि वेंटिलेशन का प्रॉपर ध्यान रखा है। साथ साथ दोस्तों ये इसका एंट्रेंस है। हालांकि मैंने यहाँ पर मेन डोर नहीं लगाया है, अगर आप चाहते हैं तो अपना यहाँ पर मेन डोर लगा दें या अंदर भी मैं क्लोज कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। अगर आप अपना घर क्लोज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर मेन डोर लगा दें जिससे आप एंट्री कर सकें। तो ये पूरा प्लान है, इसे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसका हम ग्राउंड फ्लोर आपके सामने डिस्कस करते हैं। तो चलिए ग्राउंड फ्लोर में मैक्सिमम जूम करता हूँ तो ये देखिएगा जूमिंग के बाद ऐसा दिख रहा है। और थोड़ा यहाँ से आप एंट्री करेंगे और एंट्री करने के साथ सबसे पहले आपको मिल जाती है स्टेयर्स। तो स्टेयर्स आपका दो जगह से राउंड है, मुड़ा हुआ है, क्योंकि स्पेस कम की वजह से। टोटल बाईस फीट आपका है और लंबाई चौड़ाई की बात करें तो तेईस फीट है, सॉरी बाईस फीट इसकी चौड़ाई और तेईस फीट लंबाई है। तो यहाँ पर आप ये डोर सॉरी ये स्टेयर्स है जिसके नीचे आपको पार्किंग की एक व्यवस्था, जैसे अपनी बाइक वगैरह आप पार्क कर सकते हैं। हालांकि ज़्यादा चीज़ें तो नहीं पार्क कर सकते हैं क्योंकि जगह कम है। इसके बाद आप जैसे आप यहाँ से देखते हैं तो ये आपको एक ओपन स्पेस मिलता है, यहाँ पर आप आ जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप एक बेडरूम भी क्रिएट कर सकते थे, लेकिन मैंने बेडरूम इसलिए क्रिएट नहीं किया, अगर यहाँ से आपका बेडरूम यहाँ से वॉल आपकी खींच जाती तो यहाँ पर स्पेस एक भी नहीं बचता, इसलिए आप फ्रंट में किचन रखें। तो ये देखिए फ्रंट में बड़ा सा मैं किचन बनाया, ओपन किचन रखें जिससे आपका ये एरिया पूरा बचा रहेगा। आप चाहते हैं ये वाली वॉल बनाना तो बनाएं, अगर आप यहाँ पर मेन डोर लगा देते हैं तो इस वॉल की भी आवश्यकता नहीं है, आपका ओपन किचन हो जाएगा, पूरा एरिया आपके पास यहाँ पर फ्रंट में जगह बची रहेगी। तो इस वजह से मैंने फ्रंट में रूम यहाँ पर डिज़ाइन नहीं किया। ये आपका एक लेटरिन बाथरूम है अटैच्ड जो कि मैंने डिज़ाइन किया है। और साथ ही साथ ये आपका दो यहाँ पर बेडरूम मैंने पीछे डिज़ाइन किए हैं। पहले बेडरूम के लिए ये डोर दिया है, सेकेंड वाले बेडरूम के लिए डोर और ये विंडो का प्रॉपर व्यवस्था रखा है। वेंटिलेशन की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप यहाँ पर दोस्तों ओपन रखते हैं तो, अपना किचन ओपन रखते हैं तो। अगर क्लोज कर देंगे तो चारों तरफ वॉल हो जाती है, तो वेंटिलेशन की थोड़ी सी प्रॉब्लम मिलती है, क्योंकि जगह बाईस बाई तेईस है, इस वजह से मैंने ऐसा ये डिज़ाइन किया है। तो ये तो इसका ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई जो मैंने बताया। अब इसके हम फर्स्ट फ्लोर पर चलते हैं। तो फर्स्ट फ्लोर पर खासा कुछ डिज़ाइन तो मैंने किया ही नहीं है, बस यहाँ पर चारों तरफ बाउंड्री और आपका ये रूप और ये आपका रेलिंग लगा दिया है ढाई फीट का मैंने। देखिए रेलिंग बहुत ही बेहतरीन, आप ऐसा ही रेलिंग बनवाएं दोस्तों, ज़्यादा डिज़ाइन वाला रेलिंग नहीं अच्छा लगता। अगर आप स्टील रेलिंग बनवाते हैं ऐसा तो वो बहुत ही बेहतरीन स्टील रेलिंग आपका बन जाता है। अब बात करते हैं, ये आपका गुमटी है जो कि आपका स्टेयर्स जो नीचे से गया है उसे रखने के लिए। तो ये तो पूरे बात हो गई बाईस बाई तेईस हाउस प्लान की, इसका ये थ्री डी मैप था। अब हम इसके टू डी मैप की ओर आपको ले चलते हैं। दोस्तों इसका टू डी मैप है जो कि मैंने बताया, फ्रंट से मैं बताऊंगा, ये फ्रंट है जो मैंने आपको दिखाया था, और साथ ही साथ ये आपका दोस्तों पूरा स्टेयर्स वाला एरिया है जो मैंने बताया, ये आपका किचन वाला एरिया है और यहाँ पर ये ओपन स्पेस मिल जाता है आपको। और ये आपका लेटरिन और बाथरूम है जो मैंने बताया था, ये आपके दोनों बेडरूम हैं। अब बेडरूम का अगर आप साइज़ देखना चाहते हैं तो ten point two five cross eight का ये एक पहला बेडरूम है। सेम बेडरूम बिल्कुल ten cross two five, ten point two five cross eight का सेकेंड बेडरूम है, जिसका डोर आपका देखिए इधर ओपन होगा, इस वॉल पे जाकर लग जाएगा। ये मैंने विंडो जो दिया था येलो कलर से, और ये आपका लेटरिन बाथरूम है फोर क्रॉस सेवन का, ये येलो कलर के विंडो। दोस्तों ये मैंने विंडो साइड में इसलिए लगा रखा, अगर आपका ओपन साइड में ओपन है मतलब कि रोड है तो आप यहाँ पर विंडो लगा सकते हैं, अगर आपका क्लोज्ड है तो ये सारी विंडो आप ना लगाएं, तो इसलिए मैंने विंडो दे दिया है। अगर आपका सपोज डबल रोड पर घर है, फ्रंट में भी है, साइड में है, तो यहाँ पर भी आप एक डोर या विंडो लगा सकते हैं। और फ्रंट का तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं कि फ्रंट में आपका रोड होगा और वहाँ पर आपका ये विंडो लग जाएगा। तो किचन के एरिया की बात करें तो दोस्तों मैंने ये सिर्फ बताया है कि दस फीट में ये चार फीट में, बाद बाकी ये एरिया मैंने नहीं बताया है, बाद बाकी पूरा एरिया ये मिलने वाला है। स्टेयर्स आपका ये यहाँ से यहाँ तक नौ फीट है और सात फीट, नौ बाई सात में मैंने ये स्टेयर्स बनाया बेहतरीन सा लेटरिन बाथरूम। तो ये इसका टू डी मैप है जो मैंने आपको डिस्कस किया, जिसके साथ साथ मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कि टू डी मैप में स्पेस वगैरह और इसकी क्या प्रॉब्लम होगा। तो ये वीडियो आपको जैसा भी लगा हो हमें लाइक और कमेंट करके फीडबैक ज़रूर दें।
तो दोस्तों ये वीडियो हमारा कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करें और अगर आपने अभी तक इस small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर वॉच कर रहे हैं या Instagram पर देख रहे हैं या ट्विटर पर देख रहे हैं तो आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है जिसका नाम मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, न्यूटेक है, और वहाँ पर आप उसे फॉलो कर लें क्योंकि वहाँ पर भी आपको अपडेटेड वीडियो लगातार मिलते रहते हैं। तो आज का ये टॉपिक कैसा लगा हमें अपना फीडबैक देकर ज़रूर बताएं। और अगर आप कोई भी रिकमेंडेड मॉडल चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करें। ये भी हमें एक कमेंट किया था किसी ने और उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को मैंने डिज़ाइन किया है। हालांकि मैं काफ़ी लोग कंप्लेन करते हैं कि मैं कमेंट वाले वीडियो नहीं क्रिएट करता हूं, तो ये कमेंट किया था, जिन्होंने भी कमेंट किया वो ज़रूर अपना रिप्लाई दें और मैं अगली बार से उनका नाम भी याद रखूंगा। जिनका भी जो कमेंट करते हैं, जिनका भी वीडियो मैं क्रिएट करता हूं, उनका नाम याद रखूंगा और उन्हें भी बताऊंगा, क्योंकि हालांकि मैं आपकी बार नहीं याद कर पाया हूं। तो ये पूरा मॉडल जैसा भी ट्वेंटी क्रॉस ट्वेंटी थ्री का था हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। Thanks for watching.